अगर आप अपने फ़ोन के अंदर WhatsApp यूज करते हो तो आज की वीडियो आप सभी को देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आज जो मैं आप सभी के लिए टिप्स एंड ट्रिक्स और सीक्रेट फीचर, हिडन फीचर जो लाया हूँ वो आपको डेली रोज़मर्रा की ज़िंदगी में यानी कि डेली आपको काम आने वाला है। वही टिप्स एंड ट्रिक्स आज मैं आप सभी को इस वीडियो के अंदर लाया हूं। और अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते हो तो आपको तीन extra bonus tips and tricks देखने को मिलेगा और उसके लिए आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। आप सभी से मेरा रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को एक लाइक कर ही देना और हाँ, कमेंट बॉक्स में कोई Binod नहीं लिखेगा। सपोज कीजिए मैं यहाँ पे अपना WhatsApp ओपन किया और इस कॉन्टैक्ट को मैं यहाँ से ब्लॉक कर देता हूँ। ये मोर पे गया, ब्लॉक, और यहाँ पे मैंने कर दिया इसे ब्लॉक। अब कैसे पता करूँ कि ये बंदा मुझे ब्लॉक कर दिया है? अभी तो पता चल गया क्योंकि मैं आमने सामने देख रहा हूँ, लेकिन आप इस बंदे को मैसेज पे मैसेज, मैसेज पे मैसेज कर रहे हो, अब कैसे पता करोगे कि आपको इस बंदे ने ब्लॉक कर दिया है? तो उस सिचुएशन में आप क्या कीजिए कि यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक कीजिए, न्यू ग्रुप पे क्लिक कीजिए। जिस भी बंदे को आप चेक करना चाहते हो कि हाँ उसने मुझे ब्लॉक किया है कि नहीं किया है, तो उसके अलावे एक और बंदे को आप इस ग्रुप में ऐड कीजिएगा। सपोज कीजिए मुझे इस बंदे ने ब्लॉक कर दिया है, तो अब मैं क्या करूंगा, इस बंदे का नंबर सर्च कर लेता हूं। एक और बंदे को आप यहां पे ऐड कर लीजिए ताकि आपका ग्रुप बन सके। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक और नंबर को ऐड कर लिया और उसके बाद यहाँ पे हम नेक्स्ट कर देंगे और यहाँ पे आप ग्रुप का कुछ भी नाम दे दीजिए। ये मैंने टिक कर दिया। यहाँ पे देख सकते हैं आपका ग्रुप रेडी हो चुका है। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखेंगे ऊपर में तो आपको सिर्फ दो ही बंदे दिख रहे होंगे, एक बहन और दूसरा यू। यानी कि हम जिस बंदे को चेक करना चाह रहे थे कि उसने मुझे ब्लॉक किया है कि नहीं किया है, तो हमें यहाँ पे पता चल गया क्योंकि हम इस बंदे को ग्रुप में ऐड नहीं कर पाए। तो अब हमें पता चल गया कि ये बंदा ने मुझे ब्लॉक कर दिया है। दोस्तों अगर आप किसी भी मैसेज को सेलेक्ट करके फॉरवर्ड करने जाते हैं तो आप पांच लोगों से ज़्यादा का आप मैसेज नहीं कर सकते हैं। देख सकते हैं, you can only share with up to five chats. तो पांच से ज़्यादा लोगों को मैसेज हम कैसे करें एक बार में, और वो भी बिना ग्रुप बनाए।
तो यहाँ पे हम ओके पे क्लिक कर देते हैं, बैक करते हैं, फिर से बैक करते हैं। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, इस थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करना है, न्यू ब्रॉडकास्ट पे क्लिक करना है। ओके, अब यहाँ पे आपको जिन जिन मैसेज को daily good morning, good afternoon, good evening या फिर फोटोज मैसेज जिनको आपको डेली मैसेज करना रहता है, अपने फेवरेट कॉन्टैक्ट को यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं फटाक से चार से पाँच कॉन्टैक्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने सात कॉन्टैक्ट को सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे टिक पे क्लिक करते हैं। टिक पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा सात कॉन्टैक्ट आ चुका है। अगर मुझे किसी को भी कुछ भी भेजना हो तो यहाँ पे मैं सिर्फ एक बार में, यहाँ पे अगर मैं हाय लिखा तो ये हाय मैसेज सात लोगों तक पहुँच गया। एक मैसेज एक बार में हमने सात लोगों को भेज दिया। जहाँ पे हमें कहा जा रहा था कि आप पाँच से ज़्यादा तक मैसेज नहीं भेज सकते हैं, वहाँ पे हमने सात को भेज दिया। इस तरीके से आप एक नहीं दो सौ छप्पन लोगों तक एक बार में एक मैसेज को भेज सकते हैं। दोस्तों, WhatsApp में एक नया अपडेट आ चुका है जिससे कि आप किसी का भी डीपी डाउनलोड नहीं कर सकते हैं, तो आप उस सिचुएशन में स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास दो एंड्रॉयड फ़ोन है या फिर आपके पास एक फ़ोन है और एक लैपटॉप है, तो उस सिचुएशन में आप इस ट्रिक का इस्तेमाल कर सकते हैं और इस ट्रिक की मदद से आप एक और कांड कर सकते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए। तो आप अपने क्रोम ब्राउज़र में web dot WhatsApp dot com इस यू आर एल को सर्च कर लीजिए। सर्च करने के बाद जो आपको यहाँ पे क्यू आर कोड दिख रहा है, वो क्यू आर कोड को इस फ़ोन के मदद से आपको स्कैन करना होगा। तो यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद WhatsApp वेब पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे जो आपको स्कैन करना है वो आपको इस क्यू आर कोड को स्कैन कर देना है। इस तरीके से क्यू आर कोड को स्कैन करेंगे तो जो इस फ़ोन का WhatsApp होगा वो इस फ़ोन के अंदर आ जाएगा। अब आपको जिसका भी डीपी डाउनलोड करना है, बस यहाँ पे आप उसके प्रोफाइल पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको डीपी दिख जाएगा, इस पे आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे अब आप लॉन्ग प्रेस कीजिए और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा डाउनलोड इमेज, इस पे आप क्लिक कीजिए और ये जो आपका इमेज होगा वो आपका डाउनलोड हो जाएगा आपके फ़ोन गैलरी में। तो इस तरीके से आप डीपी डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर आप किसी का भी इस तरीके से, जिस तरीके से मैंने क्यूआर कोड स्कैन करके इस फ़ोन में ले लिया, उस तरीके से आप किसी का भी अगर WhatsApp अपने फ़ोन के अंदर ले लेते हो तो आप उसका जब मन चाहे तब उसका डीपी आप चेंज कर सकते हो। जब मर्जी तब किसी भी बंदे का या बंदी का डीपी चेंज करना चाहते हैं अपने फ़ोन से, तो सबसे पहले आप उसका WhatsApp अपने फ़ोन के अंदर ले लीजिए क्यूआर कोड स्कैन करके, और करने के बाद यहाँ पे आप उसके प्रोफाइल के ऑप्शन पे चले जाइए और यहाँ से आप उस प्रोफाइल के क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप उसका डीपी रिमूव कर सकते हैं, चेंज भी कर सकते हैं, वो भी अपने फ़ोन से। इस सिचुएशन में आप सिर्फ एक ही का एक बार में कर सकते हैं, मतलब डीपी चेंज। आपके WhatsApp के अंदर किसी भी मैसेज को आप सेलेक्ट करते हो तो यहाँ पे आपको एक कॉपी का ऑप्शन देखने को मिलता है। इस कॉपी से आप सिर्फ मैसेज को कॉपी कर सकते हो, लेकिन अगर आप अपने फ़ोन के अंदर एक ऐप को डाउनलोड करके उसके अंदर एक सेटिंग कर दोगे तो आप जब भी कॉपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो जो मैसेज आप कॉपी करोगे वो आपका तुरंत चुटकियों में वहीं का वहीं ट्रांसलेट हो जाएगा जहां से आप कॉपी करोगे। तो आपको करना क्या होगा, आप उस एप्लीकेशन को नीचे दिए गए लिंक से डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद आप ओपन कीजिएगा, थ्री डॉट के ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा, सेटिंग पे जाइएगा, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा टैप टू ट्रांसलेट, इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे आप इस टॉगल को ऑन कर दीजिए। अब आप उस WhatsApp के अंदर चले जाइए, यहाँ पे आप उस मैसेज को सेलेक्ट कीजिए, कॉपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे आपको वो मैसेज ट्रांसलेट हो जाएगा। देख सकते हैं today I am twenty three year old. तो आपका हिंदी वाला मैसेज इंग्लिश में ट्रांसलेट हो गया और अगर आपका मैसेज इंग्लिश में होगा तो वो हिंदी में ट्रांसलेट हो जाएगा। दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर एक डिलीट का भी ऑप्शन होता है, ये देखिए डिलीट का बटन है और इस डिलीट के बटन से आप किसी को भी जो मैसेज भेजते हो उसे डिलीट कर सकते हो उसके फ़ोन से, ये तो आपको पता है। लेकिन अगर कोई आपको मैसेज भेजता है और वो उसे डिलीट कर देता है तो फिर आप उसे कैसे रीड करोगे? जैसे कि यहाँ पे मैं इस फ़ोन के अंदर इस फ़ोन से एक मैसेज को भेज दिया, यहाँ पे देखिए मैसेज आ गया। आने के बाद अब मैं क्या करता हूँ, इस मैसेज को यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। ये देखिए डिलीट पे क्लिक किया, डिलीट फॉर एवरीवन कर दिया। करने के बाद यहाँ पे आपको एक और मैसेज ऊपर में आ जाएगा कि राजा राम ने दिस मैसेज वाज डिलीटेड। तो अब आप इस मैसेज को वापस कैसे पढ़ेंगे, तो उसके लिए आपको एक ऐप का डाउनलोड लिंक दे दिया हूँ। उस ऐप से आप एक नहीं बहुत सारे काम कर सकते हो। अभी मैं आपको डिलीट वाला बताता हूँ। तो आपको उस ऐप को ओपन करना है और यहाँ पे आपको WhatsApp का ऑप्शन दिखेगा और यहाँ पे उस बंदे का नाम भी दिखेगा जिसने आपके मैसेज को डिलीट किया था। तो यहाँ पे मैं इस मैसेज के ऊपर आ जाता हूँ और यहाँ पे आप राजा राम प्रसाद के अंदर आएंगे तो आपको दो नोटिफिकेशन दिखेंगे, पहला जो मैसेज भेजा था वो और दूसरा डिलीट किया है वो।
तो आपको पता चल गया ना कि कौन मैसेज वो भेजा था। अब यहाँ पे आपको एक और फीचर जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो बहुत ही खास है। इस फीचर के अंदर आपको एक नहीं तीन फीचर मिलेगा। कौन-कौन सा? अगर आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हो तो आपको डिलीटेड मैसेज रीड करने का फीचर मिलेगा। अगर आप इस ऐप का इस्तेमाल करते हो तो यहाँ पे आपको तीन और फीचर मिलेगा। कौन-कौन सा? पहला, आपका ऑनलाइन स्टेटस कभी नहीं अपडेट होगा, जब आप अपना WhatsApp ओपन करोगे तभी अपडेट होगा। दूसरा, आपका लास्ट सीन जितना बजे का था उतना ही बजे का रहेगा अगर आप अपने WhatsApp को ओपन नहीं करते हो तो। तीसरा, अगर किसी का भी मैसेज आता है तो आप बिना ब्लू टिक लगे उसका मैसेज रीड कर सकते हो इस ऐप के मदद से। चौथा, अगर आप ऑफलाइन होके किसी से बात करना चाहते हो बिना ऑनलाइन अपडेट हुए, बिना लास्ट सीन चेंज हुए, तो आप इस ऐप के मदद से कर सकते हो। तो कैसे? यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है, आप जिससे भी बात करना चाहते हो आप बस उसका कन्वर्सेशन यहाँ से स्टार्ट कर लो। जैसे कि मैं राजा राम से बात करना चाहता हूँ तो उसने मुझे यहाँ पे हाय भेजा, तो अब मैं क्या करूँगा, अपना WhatsApp वाला नोटिफिकेशन को इग्नोर करते हुए यहाँ पे मैं नोटिसेब ऐप को ओपन करूँगा और यहीं से अब मैं उसे हाय और हेलो का रिप्लाई करूँगा। हाय का हाय रिप्लाई कर दिया, यहाँ से चला गया। फिर से मैं यहाँ पे भेज देता हूँ, फिर से यहाँ पे मैंने कुछ भेज दिया। तो यहीं से अब आप मैसेज को रीड, रिसीव्ड, अगर आपको किसी से भी ऑफलाइन बात करना हो तो आप इस ऐप से बात कर सकते हो। अगर किसी का मैसेज चुपके से पढ़ना हो तो आप इस ऐप की मदद से कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो ज़रूर से इस वीडियो को दोनों हाथों से लाइक कर देना। वैसे तो एक ही लाइक का बटन होगा, और इस वीडियो को सभी दोस्तों के पास शेयर कर दो, क्योंकि आप सभी के लिए हम ऐसे ही वीडियोज बनाते रहते हैं।